नमस्कार, आईनेश 24-7 के विशेश कारिकरम बोटर बोल रहा है मैं आपका स्वागत है मैं हूँ संतोस कस्यप और आज हम पहुचे हैं अंबिकापुर्बिधान सभा सीट पर जहां से सूबे के डिप्टी सीम टीया सिंग्डियो बिधायक है हाला कि टीया सिंग्डियो के खिलाब भाजपा ने भी इस बार नए चेहरे पर दाव खेला है तो जोगी कॉंग्रेस ने भी इस बार अपने परत्यासी अंबिकापुर्बिधान सभा सीट पर उतारे हैं कई निर्द्यली चेहरे भी हैं तो क्या इस बार के विधान सभा चुनाओं में बोटर के मन में क्या है आखिर बोटर क्या बोल रहा है इस बार ये तमाम बाते हम जानने का परयास करेंगे साथ ही ये भी जानने का परयास करेंगे कि क्या टीया सिंग्डियो के इस अभेद कीले को इस बार बीजेपी या अन्यदल भेद पाएंगे तो आएए चलते हैं बोटरों के बीच और जानते हैं कि आखिर इस बार क्या कहता है बोटर तो इस वक्त हम अंबिकापुर के घड़ी चौक पर मौचूद हैं देख सकते हैं दिपावली का भी महौल है चुनाओ के साथ साथ दिपावली का महौल है बजारे सज गई है गरहांक भी आ रहे हैं मैंडम इस बार दिपावली के खरीदारी भी आप करने पहुंचे हुए हैं साथ इस बार विधान सब्सक्राइब चुनाओ भी है कौन है अंबिकापुर का विधायब कुछ पता है आपको अभी तो टीय सिंग देव हैं क्या लगता है पांट साल बीद गए और अंबिकाप अब भाजपा ने किस परतियाफी को उता रहा है कि आप उसके नाम जानते हैं मुझे उतनी जानकारी नहीं यह वाजपा के बार अभी तो एहाँ जो दुकान लगा है इनसे वी चर्चा करते हैं क्या नाम भी आपका मेरा नाम नाम नागदेो सोनी है नागदेो जी इस बार क्या है मन में इस बार मैं में तो ठीक है भी जा चल रहा है अब चुनाओ है तो भाई बोट तो देना ही पड़ेगा कोन अम्डिकापूर का बीधायक कोन है इस बाबा है और इस बार भी खड़ा हुए है और भाजपा से राजे सग्रवाल क्या लगता है कौन मजब तो लास्ट में पता सकते हैं तो अभी नहीं बता सकते हैं लाँ पता चलेगा क्या नमसर का बीधा परसाद कुपता है अम्डिकापूर से ही है विदम हमाह मंदिर कम न होब क्या लगता है छुनाव आ गया है महौल भी गर्म है क्या लग रहा इस बार बाबा जीतेगा जैसे दसे बोट से जी देंगे जितेंगे बाबा जीत जाएंगे त्वाइफ जीतेंगे और भी लोग है पर आटो में भाइस आप इहां पर बैठे हुए है च्या नामे भईया क्या लगता है चुनाव फिर से करीब आगे हैं इस बार क्या महौल है कौन-कौन है मैदान में इस बार मैदान में तो आजे गरवाल जी है ट्यस बाबा है और आम आद्मी पार्टी जोगी कॉंग्रेस तो कोई अभी ना जान काई नहीं है तो क्या लगता है इस बार आजे राजेस अभरवाल या टीयो सिंग जो कौन पंजा चाप भाजपा कुल चाप देखिए भाजपा जीते के कांग्रेस पंजा साब जी तो भाई समय बताएगा कौन-कौन है प्रफियास इस बार मैदान में बाबा है अवयक्ति हैं अहां के सते तो स्चन का टाइम होता है एक दीस दिन रहता है तभी कुछ समझ में आता है अब कुछ नहीं बता सकते क्या लगता है टीय सिंग जो कांचन को भूप करना साइब इकाफ आफ सांने करना तहां घ्लाक अब कॉश्यास विजुन है कहीं इस लाक में इस बार मद्दान करने जाएंगे? भीया, हम लोग का सोच तो एह है कि अधिक से अधिक विकास हो और हम लोग क्या है कि BJP के समर्थक है? ठीक है, तो हम लोग का वोड तो BJP को ही जाएगा. आप यूथ है, पहली बार वोड डालने जाएंगे, तो आप यह सब नहीं देखते हैं कि इसने काम किया, किसने विकास किया, किसने डव्लप्मेंट किया काम तो भी हमको बीजै पी कही दिख रहे है monsters तो अम्बीकापुर नेकर आओ कि हम बाहर खड़े हैं देख सकते हैं जो अभी लंग्चनल्क हुआ है तो हम भी यहीं पर रुख गया और सोचा कि आज इनसे भी चर्चा कर लें कि आखिर कार अंभीका पुर्वीधान सवा के जो बोटर हो क्या बोल रहे हैं इस बार क्या लगता है किस अधार पे आप लोग अपना मद्दान करने जाएंगे जो पिछला काम है उस काम के अधार पे जो अभी इस्टी अभी जैसा है तो लगता तो है कांगरेस आएगी कांगरेस का अच्छा लग रहा है क्या लगता है टीया सिंग जो पान साल में वो काम कर पाए जो काम अंभीका पूर को लेकर होना था देखिए इसका आकलन तो मैं बहुत अच्छे से नहीं बता सकता है पूरा हुआ नहीं हुआ कुछ तो काम हुआ कुछ काम हुआ बाकी होने वाला है प्रफ आपको इस बार अमभीकापुर विधान सुबह चुनाओ करीब आगे महौल भी गर्म है इस बार क्या लगता है की फदहार पर बोट करने जाते हैं आप लोग सॐते काम क्या अधार पहेट क्या लगता है टिया सिंग ten वारों उपर Darwin क्या लगता है कि अथी वालागें अपने काम हो आदार पर के जाएंगे !!! तो डवलेपमेंड के नाम पर बोट करने की बात कर रहे हैं और भी अधिवक्तें अपर बैठें हैं आप लुग किस अधार पर बोट करने जाएंगे इस बर क्या लगता है अभिकापूर के जो विकाफ होना थो हो पाया नहीं विकाफ तो पुरा नहीं हो पाया क्योंकि मैं देखता हूं अभिकापूर में कि जो मेडिकल का सुविदार था हो भी काफी नहीं हो पाया है हमारे पूर मंतरी मरलस्वास मंतरी भी ते टीह सी दे उसके बाद भी जो मल्ट तो उसके बाद मैं गोधनपूर वाड में रता हूं नावा पारशा गोधनपूर जया रोड है तो कैसे भीकास माने हूं इसलिए मैं करता हूं कि इस वर थोड़ा स्था सोचना पड़ेगा आपको क्या लगता है कि अमभिकापूर का जो पान्ट साल में डबलमेंट हो पाना तो डबलमेंट हुआ नहीं हुआ है लापरवाही भारी बढ़ती गई है और अभी तो दो चार दिनों से गली महलनों का सड़क सुधार रहा है तो इस टाइप का विकास तो नहीं चाहिए हम लोगों को जो कि शुनाव आए तो गली और लाइट कंभों को उचित कर दें सब यह ठीक नहीं है ऐसी राजनीती हम लोगों को बहुत ही बोट देने से भी किनारे करती है क्या सोच के इस बार आप बोट करने जाएंगे हमारे हां सरगुजा का जो विकास होना चाहिए वो वास्तविक में नहीं हुआ है रोड हर तरफ देख लिए बधाली है यातायाद व बाकी फिर पता नहीं चलता है इनका तो हमनों को इस बार बिचार करना पड़ेगा क्या करना है चुनाओ की तरह जैसे जैसे दिपाली के दिन भी करीब आ रहे हैं बजारों में रोणक देखने को मिल रही है लेकिन इस रोणक के बीच सबसे बड़ा उत्सो भी चुनाओ है अखिर पार चुनाओ में जो बोटर से अंभिकापूर की आखिरो क्या बोल रहे हैं उनके मन में किया है यह जानने अब हम अंभिकापूर के गुद्री बजार में पहुचे हुए है यहां पर लोग भी हैं पर क्या नाम है अम्मा करेंं इस बार चुनाव करीब आ रहे हैं कौन है विद्धाय कंभी का पूर्गा उतना तो हम लोग नहीं जान रहा हूं और भाध फिर तो लृसन यान रहे हैं इस बार छुदा परीब आरे मद्दान करने जाना है किस चीज को देखके मद्दान करेंगे के का रोंगी जिसको में और देना-चरा की बनाए किस द्धार्ट कि रहा तो कुछते हैं मद्दान करने से पहले आप इस बार बदलाव लाने का इरादा है तो मेरा वोड तो कमल चाप को जाएगा राजे शक्रवाल जी को क्या कारण ऐसा है कि बदलाव सबसे बड़ा कारण है बहुत जरूरी हमारे सरगुजा में बदलाव आएगा तभी पता चलेगा दूसरे पार्टी को भी मौका मिलना चाहिए ताकि वह भी अपने आपको प्रूफ कर सके 15 साल तो कॉंग्रेस को मौका मिल चुका है लास्ट तीन बार से अब इस बार दूसरी पार्टी को मौका मिलेगा तभी तो पता चलेगा ना कि कुछ अलग वो कर पा रही है या नहीं बार से भी लेकर आजा रहे हैंसको हमारे मतलप कर थोड़ा ठाब चल रहा है जैसे की चुनाओ भी करीब आरहा है बोट डालने भी जाना है क्या सर 7-5 व्हां पर इनसों ही बात कर रहे हैंक्ति ह्त्तूब्सका की एव Means our고 q लोग आ पर इनसों ही बात कर थे हैं कि आफ़ teakल तो काफी महंगाई है तो चुनाओ भी करी बात है बोट डाले जाना है मुख मंत्री तीयस सिंग बन ही एकर बर बोट दे रहा है और भी कुछ लोग क्या नाम है आपका इस पर दिया हुआ ले लिये हैं किस परकार से महंगाई है पहले से कम में दे रहे हैं चुलाओ भी करीब आ रहा है बोट डालने जाना इस बार फिर से क्या लगता है क्या पूचते हैं आप किस चीछ को देखकर इस बार बोट करेंगे इस बार देखके करेंगे सरकार बदलना है इस बार मंगाई को देखते हुए क्या डवलाप मेंट हो ग neutr abdeta म okay उतरा नहीं पाया और नई कुछ भी नहीं हुआ है भाजपा का सरकार लाना इस बार, तो और वी कुछ बैपारी भी है, जो दिया बेच रहे हैं, क्या नाम है आपका, मोती पर्जपती, जी दिया हुआ ठीक गचात है, जो बेचारा है, ठीक है बेचारा है, चुनाओ भी करीब आथे, बोट भी डाले जाना है, का फोच के बार कोट डाले जही है तुमन का सुथ के टालेंगे जूब अभी तो बिचार कुछ नहीं बना है अभी तो टैम है उसका बनाएंगे अब दी पावली पाथ तो कौन है अम्धिकापुर का बिधायक बिधायक है का संजेक का नाम है तीयर सिंदेव तीयर सिंदेव राजे फगरवा अब इंदे दी पावली के साथ-साथ चुनाओ भी है इस बार और हमें चुनाओं में अपने मुप्यों करेंगे तो करेंगे क्योंकि एक बोट के किसी भी सतना और सकते हैं जो सतना पक्षमारे कार करेंगा हम उसको बोट देए और फिराल हमारे बहुत अच्छा कारओ नही क्या लगते हैं विकापूर में डबलब्मेंट हुआ है फड़क पानी बिजली नाली जो मुल भुत्सु जिधाएं होती है पूरा हुपाया देखे दिकास हुआ है डिकास के परणाम हम सपार में प्रेकर है यह कुछ हमेरे हमारी अपक्छा है जो पूरी नहीं हुई है हम चा किना समय बहुत पर कर दो पार्थी में ऑर करना का दोना का थेर्थ क सथा हरा है सपड़ी किसा बकसे इन्हेब है ऑंहें बेंसे हैब किसंट्व कर देखे पार तो आपने देखा कि 36 गड़ के दूसरे सबसे हाई प्रोफाइल सीट अंभिकापूर विधान सभा के आखिर बोटर क्या बोल रहे हैं और क्या है अंभिकापूर का महाल तो मुझे दिजे इजाजत मिलेंगे किसी और विधान सभा के साथ नमस्कार